हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। वैशाख मास महात्म पहला अध्याय। सूत जी कहते हैं, ब्रह्मा जी के पुत्र श्री नारद जी से राजा अम्बरीश ने पूछा, हे ब्राह्मण, मैंने सुना है कि वैशाख मास सब मासों में उत्तम है, सो कृपा पूर्वक आप वैशाख मास का महात्म विस्तार से मुझे सुनाइए। यह मास भगवान को अधिक प्यारा है। इस मास में क्या दान करना चाहिए, उसका क्या फल है, इस मास में कौन से कर्म करने के योग्य हैं और उनको करने से कौन से देवता प्रसन्न होते हैं, भगवान विष्णु को कौन से कार्य, कौन से दान अति प्रिय हैं और उनके फल और उद्देश्य भी कृपा पूर्वक मुझे विस्तार से कहिए। भगवान का पूजन कैसे और किन वस्तुओं से करना चाहिए। नारद जी कहते हैं, हे राजन, सब मासों का वृतांत भगवान ने लक्ष्मी जी से कहा था और मुझे श्री ब्रह्मा जी ने सुनाया था। यह मास विद्याओं में वेद विद्या, मंत्रों में प्रणव, वृक्षों में कल्प वृक्ष, गौओं में कामधेनु, नागों में शेष, पक्षियों में गरुड़, देवों में विष्णु, वर्णों में ब्राह्मण, प्रिय वस्तुओं में प्राण, मित्रों में भार्या, नदियों में गंगा, तेजस्वियों में सूर्य, शस्त्रों में चक्र, धातुओं में स्वर्ण, वैष्णवों में शिव, रत्नों में कौस्तुभ मणि के समान है। भगवान की भक्ति के लिए यह मास सबसे उत्तम है। मेष राशि की संक्रांति अर्थात वैशाख मास में जो सूर्योदय से पहले स्नान करता है, उस पर भगवान लक्ष्मी सहित सदा प्रसन्न रहते हैं। वैशाख मास में स्नान करने वाले सब पापों से मुक्त होकर वैकुंठ को जाते हैं। इस मास में सूर्योदय से पहले जो एक बार भी स्नान करके स्नान के निमित्त एक पग भी चलता है, उसको कई अश्वमेघ यज्ञों का फल मिलता है। वैशाख मास में बाहर थोड़े से जल से भी स्नान करने से यम आज्ञा से उसके पापों का फल नष्ट हो जाता है। विष्णु भगवान की आज्ञा से वैशाख मास में सूर्योदय से छह घड़ी तक सब तीर्थों के अधिष्ठाता देवता जल से बाहर मनुष्यों के हित के लिए ठहरते हैं, परंतु इस समय तक भी जो स्नान करने के लिए नहीं आते उनको श्राप देकर वह अपने धाम को चले जाते हैं। इसीलिए वैशाख मास का स्नान अवश्य ही करना चाहिए। वैशाख मास महत्तम पहला अध्याय समाप्त। हरे कृष्णा, राधे राधे। आज शनिवार है, आइए सुने शनिवार की कथा। एक ब्राह्मण था, पाठ करने जा रहा था। रास्ते में शनिश्चर महाराज मिले। ब्राह्मण बोला, कहाँ जा रहे हो? शनिश्चर बोले, राजा के लगने जा रहा हूँ। ब्राह्मण बोला, राजा के लगेगा सारी प्रजा दुखी होगी, तुम मेरे लग जाओ। शनिश्चर बोला, कितने समय के लिए? तो ब्राह्मण बोला, सात साल की ना ओटी जाए, पाँच साल की ना ओटी जाए, ढाई साल की ना ओटी जाए, सवा साल की ना ओटी जाए, सवा पहर की ओट ली। नदी किनारे जाकर बैठ गया, आसन बिछाकर पाठ करने लगा।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय पांच बार कह के माला फेरने लगा। नदी में दो मतीरे बहे जा रहे थे, उसने निकालकर अपने गोडे के नीचे रख लिए। अब वे मतीरे राजा के लड़कों के सिर बन गए। एक आदमी ने देखा राजा के लड़के के सिर काट के रखे हैं, तो ब्राह्मण ने कहा, किसी से कहिए मत, ना करे दशा लग रही है। उसने एक से कही, दो से कही, सारी नगरी में फैल गई। राजा ने आदेश दिया, ब्राह्मण को सूली पर चढ़ा दो। सोने की घड़वाई वो भी टूट गई, चांदी की घड़वाई वो भी टूट गई, तांबे की घड़वाई वो भी टूट गई, लोहे की घड़वाई वो भी टूट गई, जो भी घड़वाए वो ही टूट जाए। इतनी देर में सवा पहर पूरा हो गया। राजा के लड़के खेलते खेलते आ गए। रानी बोली, महाराज, ब्राह्मण सूली पे चढ़ा दिया गया होगा, अब हमारा पाप कैसे उतरेगा? राजा बोला, जाके देखो। देखे तो ब्राह्मण पाठ करने लग रहा है। ब्राह्मण क्या ज्ञान विज्ञान जाने था। बोला, मैं तो कुछ भी नहीं जाने था, मैं तो पाठ करने जा रहा था। रास्ते में शनिश्चर महाराज से बोला, कहाँ जा रहे हो? तो वह बोला, राजा के लगने जा रहा हूँ। मैं बोला, राजा के लगेगा सारी प्रजा दुखी होगी, मेरे लग जा। शनिश्चर बोला, सात साल की ना ओटी जाए, पाँच साल की ना ओटी जाए, ढाई साल की ना ओटी जाए, सवा साल की ना ओटी जाए, सवा पहर की ओटली। सवा पहर में ऐसे रंग दिखाए। कहने लगा, इसकी दशा कैसे उतरे? सोने चांदी का दान, तांबे लोहे का दान, पीतल का दान राजा तो कर दे, गरीब कैसे करे? गरीब तेल की पाली, गुड़ की डली डकोत को दे दे। सात बार पीपर में जल चढ़ा दे, कह दे शनिदेव मोटा कभी न आवे टोटा। शनिवार की घड़ी घड़ी ले सत्तर बला टले। सात बार कह दे, सात बार जल चढ़ा दे, सारी बला टल जाए। बोलो शनिश्चर महाराज की जय।